Hey guys welcome back to my channel. तो बोट ने लॉन्च कर दी है किड्स सेगमेंट में अपनी एक और नई लेटेस्ट स्मार्ट वॉच जिसका नाम होने वाला है boAt Wanderer. और ये वॉच स्पेशली डिज़ाइन की है किड्स के लिए और इसके अंदर आपको कई सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, प्लस इनबिल्ट कैमरा भी देखने को मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में इस प्रोडक्ट का फुल रिव्यू करने वाला हूं और बताने वाला हूं इसके मेन फीचर्स। बाकी यहाँ पे अगर बात करें बॉक्स की तो बॉक्स पे कुछ काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर्स नजर आ रहे हैं, जैसे कि video calling, geo fencing, SOS। तो टोटली मतलब किड्स की सेफ्टी को लेके इस वॉच के अंदर पूरा ध्यान रखा गया है, जो कि अपन वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। प्लस यहाँ पे ये सारे फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे। ये वॉच आपको दो कलर्स में अवेलेबल हो जाएगी, कोरल और एक्वा। और ये वॉच फिलहाल अवेलेबल है बोट की वेबसाइट पे और अमेजॉन पे। और इसका लॉन्च प्राइस रहने वाला है फाइव थाउजेंड रुपीज, पर ये कभी भी बढ़ सकता है। तो अगर आपको परचेज करने की इच्छा हो तो ये बेस्ट टाइम है। बाकी अगर बात करें इसके बॉक्स की तो एक बार इसके बॉक्स को ओपन करके चेक करते हैं कि क्या कंटेंट्स देखने को मिलेंगे। ओके, सो सबसे पहले यहाँ पे देखने को मिल जाएगी ये वॉच और लुकिंग वाइज काफी सही दिख रही है। इस प्रोडक्ट के साथ आपको magnetic two pin charging cable का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और केबल की लेंथ अच्छी खासी है तो आप इसको आराम से चार्ज कर सकते हो। और उसी के साथ आपको एक सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे दी हुई है कुछ डॉक्यूमेंट्स। तो सबसे पहले यहाँ पे है स्टिकर्स, तो इन स्टिकर्स को आप आराम से यूज कर सकते हो। बाकी यहाँ पे बोट की तरफ से एक कैटलॉग देखने को मिल जाएगा, वारंटी रजिस्ट्रेशन कार्ड देखने को मिल जाएगा, वन ईयर की वारंटी देखने को मिल जाएगी इस प्रोडक्ट के साथ। और उसी के साथ यहाँ पे यूजर मैनुअल प्रोवाइड की हुई है जिसको पढ़ के सारी इन्फॉर्मेशन आराम से समझ सकते हो। बाकी यहाँ पे अब अपन इस स्मार्ट वॉच को एक बार चेक कर लेते हैं। सबसे पहले अगर बात करें इस वॉच के मेन फीचर्स की तो इसके अंदर फाइव मेन फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अंदर आपको इनबिल्ट gps देखने को मिल जाएगा, उसी के साथ जियो फेंसिंग वाला फीचर प्रोवाइड किया हुआ है जो कि किड्स की सेफ्टी को ध्यान में रखेगा। उसके बाद आपको video calls and voice calls का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो बेसिकली इस वॉच की मदद से आप वॉइस कॉल तो कर ही सकते हो, साथ ही साथ वीडियो कॉल्स भी कर सकते हो, जो कि काफी अच्छी बात है। और ये smart watch four G SIM enabled भी है, यानी कि इसके अंदर आप four G SIM card install करके आराम से एक्सेस कर सकते हो। प्लस यहाँ पे आपको एसओएस फीचर भी देखने को मिल जाएगा। तो बेसिकली किड्स की सेफ्टी को अच्छे से ध्यान में रखा गया है। अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी और लुक्स की तो लुकिंग वाइज काफ़ी अच्छी दिखती है ये स्मार्ट वॉच। इसको स्पेशली किड्स के लिए डिजाइन किया गया है। तो यहाँ पे आपको सिलिकॉन स्ट्रैप्स देखने को मिल जाएंगे जो कि काफ़ी कंफर्टेबल होने वाले हैं, यानी कि अगर वो पूरा दिन पहनेंगे तो भी हैंड्स के ऊपर उतना फील नहीं होगा। और कॉलिंग फीचर्स होने के बावजूद ये एक काफ़ी लाइट वेट स्मार्ट वॉच है, उतनी ज़्यादा हैवी भी फील नहीं होती। प्लस यहाँ पे आपको टॉप की साइड में एक कैमरा देखने को मिल जाएगा टू मेगापिक्सल।
का। उसी के साथ इस साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको सिम कार्ड डालने के लिए स्पेस देखने को मिल जाएगी और इस साइड में यहाँ पे एक पावर बटन प्रोवाइड किया हुआ है, उसी के साथ माइक्रोफोन भी प्रोवाइड किया हुआ है और टॉप की साइड में स्पीकर देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आपको 20 mm के स्टेप्स देखने को मिल जाएंगे और बैक साइड में चार्जिंग के लिए स्लॉट देखने को मिल जाएगा। ओके, सो यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ वोडाफोन की एक फोर जी सिम और इसको इसके अंदर एक बार इंसर्ट कर देता है। सो सिम इंसर्ट हो चुकी है और वॉच को एक बार ऑन कर देता है। इस वॉच को फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है boAt Wanderer और ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर और ऐप स्टोर दोनों पे ही अवेलेबल है। तो एक बार इसे ऑन कर लेता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको एक बारकोड स्कैन करना पड़ेगा इस वॉच को कनेक्ट करने के लिए, तो वो बारकोड को एक बार मैं स्कैन कर देता हूँ। तो यहाँ पे बाइंड का एक ऑप्शन है, तो इसके ऊपर क्लिक करके इस वाले क्यूआर कोड को स्कैन कर लेता है। तो आप देख सकते हैं विद इन सेकेंड्स ये वॉच कनेक्ट हो जाती है और यहाँ पे पेरेंट्स नेम डालना है, तो एक बार मैं रैंडमली डाल देता हूँ। डिवाइस नेम भी कुछ रख लेते हैं। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितना इजीली आप इस वॉच को फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हो। जस्ट थोड़े से आपको यहाँ पे नेम वगैरह डालने पड़ेंगे और आराम से आप कनेक्ट कर सकते हो। अगर बात करें इस वॉच के आईपी रेटिंग्स की, तो ये वॉच IP68 water resistant होने वाली है, यानी कि थोड़ा बहुत पानी वगैरह गिर जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और बैटरी बैकअप की बात करें तो ये वॉच चार्ज होने में लेती है टू आवर्स का टाइम और इस वॉच के अंदर आपको टू से थ्री डेज का बैटरी बैकअप आराम से देखने को मिल जाएगा। और इस वॉच के जो सबसे मेन फीचर्स है जो कि आपके चाइल्ड की सेफ्टी का पूरा ध्यान रखेंगे, वो सभी आपको एक्सप्लेन करना स्टार्ट कर देता हूं। तो सबसे पहला फीचर है इसके अंदर इनबिल्ट जीपीएस का, और ये फीचर काफी यूजफुल हो सकता है क्योंकि इसकी मदद से आप अपने चाइल्ड को रियल टाइम में ट्रैक कर सकते हो। और इसके एप्लीकेशन के अंदर यहाँ पे आपको डेडिकेटेड लोकेशन का एक फीचर देखने को मिल जाएगा और इसकी मदद से आप ट्रैक करके रख सकते हो कि किस टाइम पे ये वॉच कहाँ पे होती है। और यहाँ पे आपको रिफ्रेश करने का ऑप्शन है, यानी कि आप लगातार रिफ्रेश करके चेक कर सकते हो कि कब आपका चाइल्ड कहाँ पे है। तो ये फीचर काफी यूजफुल हो सकता है अपने चिल्ड्रन को ट्रैक करने के लिए, तो ये फीचर बहुत सही है। और इनबिल्ट जीपीएस ज्यादातर वॉचेस के अंदर नहीं मिलता है, तो ये इस वॉच का सबसे बड़ा यूएसपी रहने वाला है। और उसके बाद यहाँ पे आपको एक और इंपॉर्टेंट फीचर देखने को मिल जाएगा सेफ्टी जोन वाला, और ये फीचर भी काफी इंपॉर्टेंट रह सकता है क्योंकि इस फीचर की मदद से आप एक एरिया बना सकते हो। इस एरिया के बाहर जैसे ही आपका चाइल्ड जाएगा आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा फोन के अंदर, और उसकी मदद से आपको पता चल जाएगा जैसे ही आपका चाइल्ड एरिया के बाहर जाएगा आपको नोटिफिकेशन पॉपअप हो जाएगा। यहाँ पे आप कस्टमाइज अपने हिसाब से एरिया सेट कर सकते हो, जैसे कि 500 मीटर या फिर इसको मैक्सिमम 1 किलोमीटर तक आप सेट कर सकते हो। तो इस वाले एरिया को आप सेट कर सकते हो आराम से, और आपका चाइल्ड जैसे ही इस एरिया से बाहर जाएगा आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप इमीडिएटली एक्शन ले सकते हो। तो ये वाला भी फीचर काफ़ी अच्छा रह सकता है आपके चाइल्ड को ट्रैक करने के लिए। नेक्स्ट इसके अंदर फीचर देखने को मिल जाएगा video call as well as voice call का। वॉइस कॉल तो आजकल लगभग सारी वॉचेस देने लग गई है, तो उसमें ठीक है, कोई नई बात नहीं है, बट वीडियो कॉल ये वाला फीचर सिर्फ इसी स्मार्ट वॉच के अंदर आपको देखने को मिलेगा, वो भी इतने अफोर्डेबल प्राइस सेगमेंट के अंदर। तो वीडियो कॉल वाला फीचर काफी इंटरेस्टिंग है। बाकी यहाँ पे आपको वॉइस कॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे अगर आपके बच्चे को मतलब नंबर वगैरह याद नहीं रहते हैं तो आप फादर के ऊपर क्लिक करके अपना नंबर सेट कर सकते हो। तो आपका चाइल्ड जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेगा डायरेक्ट फादर को कॉल लग जाएगा। तो ये फीचर भी यूजफुल हो सकता है। बाकी डायल पैड तो देखने को मिल ही जाएगा और यहाँ से आप किसी को भी कॉल्स वगैरह आराम से प्लेस कर सकते हो। जस्ट इसके कॉलिंग क्वालिटी को टेस्ट करने के लिए मैं एक रैंडम कॉल लगा के बताता हूँ।
नमस्कार, जी में आपका स्वागत है। हिंदी में जानकारी के लिए एक दबाएं। To continue in English.
तो यहाँ पे अभी मैंने आपको इसकी कॉलिंग क्वालिटी सुनाई और टू बी ऑनेस्ट स्पीकर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और क्लियर वोकल्स आते हैं, प्लस लाउड भी है, यानी कि आप indoor as well as outdoor में भी आराम से बात कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और इस वॉच से मैंने कुछ कॉल्स वगैरह अटेंड करके देखे हैं तो माइक्रोफोन और स्पीकर दोनों की क्वालिटी टॉप नॉच है, तो कॉलिंग से रिलेटेड आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उसी के साथ यहाँ पे आपको कॉल लॉग्स भी देखने को मिल जाएंगे। प्लस सबसे इंपॉर्टेंट है इसके अंदर जो वीडियो कॉल वाला फीचर है, ये वाला फीचर काफ़ी अच्छा रहने वाला है क्योंकि इसकी मदद से आपका बच्चा कभी भी आपको वीडियो कॉल कर सकता है। यहाँ पे मैंने यहाँ पे सेट किया हुआ है अपना फ़ोन, तो यहाँ पे मैं जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो इस फ़ोन के ऊपर वीडियो कॉल आ जाएगा। तो एक बार चेक कर लेता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे नोटिफिकेशन आ चुका है, तो यहाँ पे मैं एक्सेप्ट कर लेता हूँ। ओके, सो यहाँ पे वीडियो कॉल लग चुका है। और अगर बात करूँ इसके वीडियो कॉल के कैमरा क्वालिटी की, तो कैमरा क्वालिटी काफ़ी इंप्रेसिव है क्योंकि इसके अंदर आपको 2 मेगापिक्सल्स का कैमरा देखने को मिल जाएगा और इसकी मदद से आप कभी भी अपने चाइल्ड को वीडियो कॉल कर सकते हो या फिर आपका चाइल्ड भी वॉच से आपको कभी भी वीडियो कॉल कर सकता है। और इस वॉच का सबसे बड़ा यूएसपी ये है कि इस वॉच के अंदर आपको फोर जी सिम कार्ड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, तो आप सिम इंस्टॉल करके सिम के सेलुलर डेटा को एक्सेस कर सकते हो यहाँ से, या फिर अगर आप चाहो तो आपको वाईफाई का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो वाईफाई से भी कनेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको दोनों ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे इंटरनेट को एक्सेस करने के लिए। और उसके बाद इसके अंदर एसओएस या फिर इमरजेंसी कॉलिंग वाला फीचर भी देखने को मिल जाएगा। आपके चाइल्ड को जस्ट कुछ सेकंड तक इस बटन को प्रेस करके होल्ड करना है और डायरेक्ट आपके फादर को कॉल लग जाएगा और एप्लीकेशन के अंदर इमीडिएटली नोटिफिकेशन भी आ जाएगा कि आपके चाइल्ड ने इमरजेंसी कॉल किया है। तो ये फीचर भी काफी यूजफुल हो सकता है आपके चाइल्ड को सेफ रखने के लिए। वैसे अगर बात करें इसके डिस्प्ले की, तो इसके अंदर 1.4 इंचेस का एचडी डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा और वॉच फेसेस की बात की जाए तो इसके अंदर मल्टीपल वॉच फेसेस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो इनमें से कोई भी वॉच फेस इंस्टॉल कर सकते हो और लुकिंग वाइज काफ़ी सही दिखता है। बाकी यूआई की बात करें तो नीचे की तरफ स्वाइप करके आपको नोटिफिकेशंस वगैरह देखने को मिल जाएंगे। लेफ्ट की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे कुछ एप्लीकेशंस वगैरह देखने को मिल जाएंगे। ऊपर की तरफ स्वाइप करके कुछ नहीं होता है और यहाँ पे राइट की तरफ स्वाइप करोगे तो मोर एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए अब एक एक करके इसके सारे फीचर्स चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे है कॉलिंग का ऑप्शन जो मैं आपको बता ही चुका हूँ। उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे चैट का ऑप्शन और बेसिकली आप अपने पेरेंट्स के साथ यहाँ पे चैट कर सकते हो। प्लस यहाँ पे अगर आप चाहो तो वॉइस नोट्स भी भेज सकते हो, जैसे कि hi welcome, subscribe to technical PR channel. तो यहाँ पे ये वॉइस नोट मैंने भेज दिया है, तो एक बार फोन के अंदर चेक कर लेता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये वॉइस नोट आ चुका है, तो इसको एक बार चेक कर लेता है।
Hi, welcome. Uh, subscribe to Technical PR channel.
तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितना क्लियरली जो वॉइस है वो रिकॉर्ड हो जाती है इसके माइक्रोफोन से, काफ़ी इंप्रेसिव है। बाकी यहाँ पे अगर आप चाहो तो कुछ इमोजीज वगैरह भी भेज सकते हो, यहाँ पे काफ़ी सारे इमोजीज के ऑप्शन है, तो ये इमोजीज आप इस टाइप से भेज सकते हो और आराम से अपने पेरेंट्स के साथ चैट कर सकते हो। तो ये वाला फीचर काफ़ी इंटरेस्टिंग है। बाकी अगर आप और किसी को और किसी के साथ मतलब चैट करना चाहो तो वो भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से आप वॉइस नोट्स और इमोजीज दोनों भेज सकते हो। उसके बाद है यहाँ पे Video Calling वाला फीचर जो मैं आपको बता ही चुका हूँ। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऐड फ्रेंड का, और इसकी मदद से आप और भी फ्रेंड से कनेक्ट कर सकते हो। उसके बाद है यहाँ पे क्यूआर कोड और फिर है यहाँ पे पेडोमीटर का ऑप्शन, और पेडोमीटर काफी अच्छे से वर्क करता है, एक्यूरेटली स्टेप्स वगैरह कैलकुलेट कर लेगा। उसके बाद है कैमरा का फीचर, और इस कैमरा की क्वालिटी काफी अच्छी है, टू मेगापिक्सल्स का कैमरा है। तो यहाँ पे मैंने एक रैंडमली पिक्चर क्लिक किया है, सो ये आप देख सकते हो कि क्वालिटी काफ़ी अच्छी है स्मार्ट वॉच के हिसाब से। प्लस यहाँ पे गैलरी में आप और इमेजेस वगैरह जो भी आपने क्लिक की है वो चेक भी कर सकते हो, प्लस डिलीट भी कर सकते हो। तो गैलरी का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिल जाएगा वॉइस रिकॉर्ड का, इसको चेक कर लेते हैं। Hi everyone, subscribe to technical PR channel. Hi everyone, subscribe to technical PR channel. So यहाँ पे वॉइस रिकॉर्डिंग भी अच्छे से वर्क करता है और यहाँ पे आप वॉइस रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। सो, ये सारे ऑप्शन है। प्लस यहाँ पे मोर के अंदर और चेक कर लेता है। सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पे अलार्म का, और अलार्म वगैरह आप सेट कर सकते हो। उसके बाद है गैलरी। सो गैलरी के अंदर ये सारे आपके इमेजेस आ जाएंगे और इनको आप एक्सेस कर सकते हो।
उसके बाद है स्टॉप वॉच, तो स्टॉप वॉच देखने को मिल जाएगी। प्लस यहाँ पे आप मैसेजेस वगैरह आप रीड भी कर सकते हो, प्लस आप रिप्लाई भी कर सकते हो। इस वॉच के अंदर रिप्लाई करने का ऑप्शन है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पे आप ये कस्टमाइज रिप्लाई आप कर सकते हो। ये फीचर भी जनरली स्मार्ट वॉचेस के अंदर नहीं होता है, तो ये भी इस वॉच का एक यूनिक फीचर है। उसके बाद है यहाँ पे लैंग्वेज का ऑप्शन, ब्राइटनेस सेट कर सकते हो। पीक ब्राइटनेस पे इसका डिस्प्ले अच्छा खासा विजिबल हो जाता है, तो आउटडोर में भी आराम से विजिबिलिटी आ जाती है। उसके बाद है यहाँ पे साउंड का, और यहाँ पे काफ़ी सारे कस्टमाइजेशंस के ऑप्शन है, तो आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। उसके बाद है यहाँ पे क्लॉक, और क्लॉक यहाँ पे आप 24 फॉर्मेट सेट कर सकते हो या फिर 12 आवर फॉर्मेट सेट कर सकते हो, और क्लॉक स्टाइल भी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। प्लस यहाँ पे बैकलाइट का ऑप्शन है, क्लियर केक का ऑप्शन है, देन यहाँ पे अबाउट सेक्शन के अंदर बेसिक डिटेल्स है। प्लस यहाँ पे लास्ट में सेटिंग्स देखने को मिल जाएगा, और यहाँ से वाईफाई प्लस आप जो सेल्यूलर डेटा है उसको यूज कर सकते हो, सिस्टम अपडेट देखने को मिल जाएगा और पावर ऑफ है। तो बेसिकली ये सारे फीचर्स प्रोवाइड किए हुए हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। और लास्ट में अगर बात करें कंक्लूजन की, तो इस वॉच को मैं आपको 100% रिकमेंड कर सकता हूं, क्योंकि 5000 जैसे लो प्राइस सेगमेंट के अंदर आपको काफ़ी सारे फीचर मिल रहे हैं, जैसे कि video call, inbuilt GPS, geo fencing या फिर पेडोमीटर, या फिर इसके अंदर जो और जो सेफ्टी फीचर्स प्रोवाइड किए हुए हैं, फोर जी सिम एनेबल्ड है, प्लस यहाँ पे आपको एसओएस का भी फीचर मिल जाएगा। सो ओवरऑल आपके चाइल्ड की सेफ्टी को पूरी तरीके से इंश्योर करेगी ये smart watch, plus features loaded है। तो इस वॉच को आप डेफिनेटली अमेजॉन या फिर बोट के ऑफिशियल वेबसाइट से परचेज कर सकते हो। अभी इसका प्राइस है 5000, तो मैं यही रिकमेंड करूंगा, अगर इच्छा हो तो अभी परचेज कर लेना, क्योंकि बाद में इसकी प्राइस बढ़ सकती है। बाकी उम्मीद आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।